तंतन बबा नन सिंग जी महराज नानक सरवाले फरमोंदे हुंदे सन के जोग और सिक हर रोज नितनेम करदा है उसनों किसे भी गल्दी तोट नहीं होदी कोई भी दोख कलेश उस दे नेड़े नहीं होदा ते नाहीं जमादा पैयरेंदा है ते ओ सदा लई अमर हो जानदा है नेतनेम्दियां पाँज बाणियां जिना दा पाठ अमरत वेले ओठके हर रोज करण दी मर्यादा है ओ इस परकार है पहला पाठ है शिरी जबजी साहब दा शिरी जबजी साहब शिरीगुरु ग्रण साहब जी वेच नेतनेम्दी सब्तों पहली बाणि है जद शिरीगुर पुखे पाने दियां चोडियां विच तेरा तेरा दियां तारना तोल तोल के राशन दियां पाई जान दे सा ओदो चुगला ने दौलत खा नवाव पोड चुगली किती के नानक तोड़ा मोधी खाना लुटा रहा है। दौलत खाने पाया जैरम जी नू लंबा दिता जैरम जी ने नवाव नू तसली दिती के खान साव फिकर ना करो के जेडा जैरी सपांतों च्छां करवा सकदा है। जीदे हुकम बज्जों पता नी हिल सकदा ओ ताड़े सब काटे पूरे करदवेगा। ए सुनके नवाव लाजवाव हो गया, कुछ समय बाद फिर जदो गुर्णानक पाशानाल साब कीता गया, ताँ गुर्णानक साब जी धा वादा निकलया, ते नवाव गुरु जी दे चरना ते टैपया। फिर शिरी गुर्णानक देवजीनू बहुत जोर लाया के मोदी खाना चलाओ। पर गुरु जी ने कहा के मोति खाने दा कम होनसी छड़ देता है। जदो गुर्णानिदेव जी वेही नदी ते शनान करन गए ता उत्थे चुबी लाई ते निरंकार कोड जा पहुंचे। तिनना दिना बाद जदो वेही तो बार आए ता निरंकार पासों मूल मंतर जो बाणी दा आध है ओ लेके आंदा। एक ओ अमकार, सत नाम, करता पुर्ख, निर्पाओ, निर्वैर, अकाल मूरत, अजुनी, सहपं, गुर्परसाद, जप आद सच, जुगाद सच, है पीई सच, नान खोसी पीई सच। नितनेम दी सवतों पहली बाणी शिरी जबजी सहाब है, जो मूल मंतर तों शुरू हुंदी है, जिस दे जपन नाज सब दुनियावी पदारत हासल हुंदे हन, ते बंदा जनम मरंतों रैध हो जानदा है। शिरी जबजी सहाब दी महानता संबंदी एक साखी इस्तरा है के छेवी पाशाई शीरगुर हरगोबिन सहाब जी महराय ने गुर्सिखा नों कहा के कोई गुर्मोंक जबजी सहाब दा शुद पाठ सुनावे, गुर्नानक पाशादे दरों उसनों अनमुली बक्षिश प्र हरंब कर दता, साथगुरु सचे पाशा, तानिशीरगुर हरगोबिन सहाब जी महराय पाठ सुन दे गए, ते मेरे शाहनशा बंदी छोड, होली होली सिंगासं तो उच्चा हुन दे गए, जदा खीरलियां तो कांस एक सुना रहा सी, ता उस दी बिरती उखड गई, ते ला काट काट दियां जानन हार साथगुरु जी ओदे दिल्दी पावना जान गए, जाद पाठ संपूरन होया, ता प्रसानता बड़े होय, पर क्यान लगे, गुर्मख प्यारया, गुर्सिखा, पाग्यां तो बिना कुझ नहीं पराफ्त हुन दा, असी दा तेरे तेनने प्रस सुनके, अस चर्ज होई, ते सब दे मुहों अपने आप निकलया, तान तान गुर्णानक पाशा, तान तान गुरु हर्गोबिन जी महराय, तो अडे चोज नियारे हन, तो अडियां तूसी ही जान दे हो, सो उस गुर्सिख नू, उस दे मनोर्थ मतावक, कोडे ते काठी प आके, गुरु जी ने उसनों बक्षिश कर देती, इतिहास दस्दा है, के बाबा दीप सिंग जी शहीद, शीरी जब जी साहब दे अंगिनत पाठ कर दे हुंदे सां, बाबा जी केंदे हुंदे सां, के गुर्मुख प्यारेो, सिम्रन मान लाके करो, इह मन बहुत चंचल है, ते बंदर दी ने आई है, कदे किते टप जानदा है, ते कदे किते टप जानदा है, इस दे मगर ना लगो, इसनों अपने वस वेच रखो, ते प्रभु जी पास सरदास करो, के एह मन तो अटे काबु वेच रवे, दूसरी बाणी आँदी है, शीरी जाब साहब, जाब साह दी है, भीरता ते पक्ती, एकठ्यादा मन विच परवेश हो जानदा है, इसनों पढ़ के इनसान संत स्पाही बन जानदा है, तीसरी बाणी आँदी है, त्वै परसाथ सवय ये, ए बाणी पढ़ के अगम्मी सरूर ओनदा है, ते उस अकाल पुर्खनाज मन जुड जानद है, जों दिलों, मनों एक होगे पढ़दा है, ओदे पंडारे पर पूर इंदेहन ते आतम ग्यानदा परकाश होंदा है, चौथी बाणी ओदी है, शीरी चौपई सहाब, इस विच निरंकार अगे प्राथना है, के हमरी करोहा दैर अच्छा, पूरण होए चित की इच्छा तव जर नन्मन रहे हमारा, अपना जान करो प्रित पारा, पाव हे दातार पाशा, साड़ी पेट ते हाथ रक, साड़ी रच्छया कर, साड़े देल दियां इच्छामा पूरण होण, तेरे चर्ना नाड मन जुड़या रहे, मेनु अपना बनालो, ते अपना जान के मेरी प पालना करो, तानगुरु दसम पाशा, जो हर समय अपने प्रेमी सूर्बिर सिंगा दे अंग संग है, ते पंजबी बनियों दी है, शिरी अनन्द साहब, अनन्द साहब दी पवित्तर बाणी, ती जे पाशा, शिरी गुर अमरदास जी महराई दी है, इस वेच अथा पकती ह ते इंसाननों अनेका नसीहतां महराईने दितियां है, ए सरीरा मेरेया, हर तुम मैं जोत रखी, तान तु जग मैं आया, सिर्जन हार फरमोदेहन, कि हे जीव, तेरे सरीर वेच, मैं अपनी जोता परकाश कीता है, तान तु इस जहान ते आया है, काफी समझाया है, कि तु स ते रोज अर्दासां करदे सन, कि हे दातार, साड़े दिलों ना विसरी, ओह काम करावी, जो तेनू पौंदा होए, ओह ना कराई, जो तेनू ना पौंदा होए, पैर पैर ते माननों ठोकरावाई दिया हन, जे जागवेच चाती मारे, ता कोई विरला ही, गुर्मुख दि यारे, गुर्सिक हन, जो गमी वेलेवी ते खुशी वेलेवी, अनांद साहब दिया पौडियां दा पार्ट कर दे हन, फिर सद्गुरु पाशा ने एक बाणी लिखी है, जिस दा नाम है शब्द हजारे, शब्द हजारे दी बाणी विच, शिरीगुर अर्जन देव जी मह अन्राज देपती जैदी लहोर विच शादी सी, गुरु जी ने शादी विच शामल होंड लई, पहला वड़े सहब जाते प्रिथी चंद नों जान लई केहा, उसने कई बहाने करके ना कर दती, फिर साथ गुरु शिरीगुरु अर्जन देव जी ने छोटे सहब जाते नो होना है, सो शिरीगुरु अर्जन देव जी सत बचन कहके अपने ताया जी नाड लहोर पहुंच गए, व्यातों वेले होके कुझ समाबाज, वना ने अपने पिता शिरीगुरु रामदाज जी महराईनों चिठी पाई, जिस विच बेंती किती, ते देल्दी वेदना दसी, मेरा मन लोचा है, गुर्दरसंत आई, बिलब करे चात्र की नियाई, त्रिखा न उत्रै, शांत ना आवै, बिन दरसंत प्यारे जीओ, हों को ली जीओ, को उलकमाई, गुर्दरसंत प्यारे जीओ, शिरीगुरु अर्जन देव जी दी पहली जेठी, उना दे बडे परा, प्रिथिय दे हाथा आगई, उसने समाल के राख लई, ते पिता शिरगुरु रामदा जी नो ना दखाई, कुझ समय बाद, फिर शिरगुरु अर्जन देव जी ने, दुजी वैराग मैं चिठी लिखी, ओ एसी, तेरा मुक सुहावा जीओ, सहज तुन बाणी, चिर होआ दिखे सारंग पाणी, तानसो देश जहां तु वसया, मेरे सजन मीत मुरारे जीओ, होंको ली होंको उलकुमाई, गुर सजन मीत मुरारे जीओ, ए चिठी वी प्रिथिय प्रादे हाथवे जागई, ते गुरु पिता नो दिखाई बिना ही, उसने अपने कोल रख ले, फिर ते शिर गुर अर्जन देव जी ने तीसरी चिठी लिखी, ते दिल दीगाल दसी, एक कड़ी ना मिलते ता कल जुग होता, होंकाद मिलिया, प्रया तुद पग बनता, मोहे रेन ना विहावे, नीद ना आवे, बिन देखे गुर दरबारे जीओ, होंको ली जीओ, को अलग मई सी, गुरु कर दे दर्शना दी खेज सी, ते चिठी ते तेने नंबर लिखया सी, पढ़के महराज बड़े परसान होय, ते प्रिथी चंद साहब जादेनों साद के, पहलियां दोहां चिठी आ बारे पुछया, पार्वो साह मुकर गया, काटकर दियां जानन हारे सादगुरा ने सेख पेज के, प्रिथी चंद दे जामे दी जैब चों, दोमे चिठी आ मगवा लिएं, ते शिरिगुर अरजन देव जी नू लहोर तों वापस मगा लिया, फिर शिरिगुर अरजन देव जी ने, प्यारे पिता गुरु रामदास जी दी हजूरी वेच, च आग हो आग और संत मिलाया, प्रभ अभिनासी कार्मय पाया, सेव करी पलक चसाना विछडा, जन नानक दास तुम्हारे जी यो, हों को ली जी यो को उलकुमाई, जन नानक दास तुम्हारे जी यो, सोटी पाशा, सहब जादे दे शबत सुनके बहुत परसान होय, ते गुर दी चरनी लाज़ता, ते गुरु जी ने बचन किता, के जेडा सिक, शब्द हजारे दा पाठ करया करेगा, उसनों हजारां गुन फाड मिला करेगा, फिर शाम दी बाणी ओदी है, शिरी रहरा साहब, रहरा साहब दी बाणी, शाम विले पड़ी जन दी है, जिस विच पहल नाड बक्षे जान दे हन, ते चार पहर, रैंड सुख दी बतीत हुन दी है, ते गुरु दे लड लगे रईदा है, फिर अर्दास हों दी है, अर्दास दी मर्यादा ए है, के जदो भी बाणी दा पाठ करिये, ता सचे पाशा जी दे चरना विच अर्दास करते हैं, के दात सद्गुरु जी गुर्सिख दियां मनों काम नावां पूरियां कर दे हन, ते अंत विच कीर्तन सुहेला हों दा है, इस बाणी दा रात नू सौन विले पाठ करना चाई दा है, जिस करके माडे सुपने नहीं हो दे, मान शांत रहन दा है, ते रैंड सुखा दी बतीत हुन गुर्सिखा नू हर रोज आरती भी जरूर पढ़नी चाई दी है, ए शिरी गुर्नानग देवजी दी पवित्तर बाणी है, इस विच अकाल पुर्ख दे वैराट सुरूपदा कथन किता है, शिरी गुर्नानग देवजी ने जगना दे मंदर दे सामने मंगु मठ दे उचार्न किता, ते ओ पंडे जो दीवेबाल के परमेशर दी आर्ती कर रहे सन, उनानों शूब उपदेश बक्षया, इस दा किर्तन रात नू रहरा साफ दे पाठ, अखंड पाठ, सहज पाठ, ते सबताहिक पाठ दे पोगतों बाद किता जान्दा है, पगत रभीदास जी पगत सैन जी, पगत कबीर जी, पगत तन्ना जी आदग दे शब्दान दावी, इस दे नाल ही गायन किता जान्दा है, सोसा संगर जी, तंतन बाबा नन सेंग जी ने एना बाणिय दा महतब आपने सिखानों दसके निहाल किता है, वाह गुरु जी का खालसा, वाह गुरु जी की वाते